Hello Friends, Friends आज की इस वीडियो में हम लोग आशाम डिरेक्ट रिक्रुइट्मेंट का जो एक्जाम हुआ था 2022 में उस एक्जाम में पेपर 4 में जेनारेल नोलेज सब्जेक्ट में से जो टूटेल 50 क्वेशन्स पुचे गे थे उन सारी क्वेशन्स को हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Friends इससे पहले पेपर 1, पेपर 2 और पेपर 3 में जेनारेल नोलेज में जो क्वेशन्स पूचे गे थे उन क्वेशन्स के उपर मैंने आप लोगों को अल्रेडी वीडियो पर बैट कर दिया है अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के नीचे आप लोगों को अपडेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा आप उसे लिंक के उपर क्लिक करके उन सारे वीडियो को एकर करके देख सकते है पिछलिए आज का इस वीडियो को शुरू करते है पहला question number one में बोल रहे हैं कि the term तिरतं करास is associated with ये जो term है तिरतं करास ये term इन मेंसे किस के साथ associated है तो friends the term तिरतं करास ये जो term है ये term आपका जैनिजम के साथ associated है तो यहाँ पर कुशन नमबर one का करेक्ट नसर हो जाएगा आपका option है जैनिजम next question number 2 में बोल रहा है दिखे the state of northeast India that does not share borders with bangladesh इन में से कौन सा state आपका bangladesh country के साथ border share नहीं करता है तो friends इन में से manipur जो state है ये state bangladesh country के साथ border share नहीं करता है यहाँ पर friends tripura, megalay, majoram ये तीनों state करता है पर मनिपूर स्टेट पंगलादेश कांट्री के साथ बोर्डार श्यार नहीं करता है तो यहाँ पर कुशन नमबर टू का करेक्ट अंसर हो जाएगा आपका आप्शन ए मनिपूर नेक्स्ट कुशन नमबर त्री में बोल रहा है दिखे फाइंड दा ओर्ड वान आउट नमें से कौन सा ओर्ड वान है यह हम लोगों को निकलना है अब यहाँ पर फ्रेंड्स गैंग्टॉप यह क्या है यह सिक्किम का क्रेपिटल है इंपल मनिपूर अगरतल्अ त्रीपूरा का क्रेपिटल है पर दिमापूर यह जो place है यह किसी भी state का capital का नाम नहीं है तो यहाँ पर D odd one हो जाएगा तो यहाँ पर D odd one हो जाएगा आपका option D दिमापूर नेक्स्ट कुशन नमबर 4 में बल रहा है कि which one of the following groups is the festival लाई हरोवा associated with इन में से कौन सा group कौन सा community के लोग लाई हरोवा फेस्टिबेल सेलिबरेट करते है तो फ्रेंड्स लाई हरोवा जो फेस्टिबेल है यह फेस्टिबेल आपका मैथिस लोग सेलिबरेट करते है तो यहाँ पर कुशन नमबर 4 का करेक्ट अंसर हो जाएगा आपका option D में इतिस नेक्स्ट कुशन नमबर 5 में बल रहा है कि where in northeast India is kangla fort located kangla fort यह कहा पर पढ़ता है तो फ्रेंड्स kangla fort जो है यह पढ़ता है आपका info में कुशन नमबर 5 का करेक्ट अंसर हो जाएगा आपका option D इंफन नेक्स्ट कुशन नमबर 6 में बल रहा है कि which of the following is not a correct statement यहाँ पर चार statement दिया गया है इन चारों में से कौन सा statement गलत है यह हम लोगों को बता रहे option A में दिया गया है कि सुन्दरबंस डेल्टा is home to the largest mangrove forest in the world मतलब सुन्दरबंस डेल्टा जो है यह largest mangrove forest है वाल्ड का तो यह statement सही है option B में दिया गया है कि China is world's largest mica producer हाँ China world का सबस्यादा mica produce करता है यह statement भी सही है सी में दिया गया है कि Star Island is a land area that is anti-puddle to India हाँ यह statement भी सही है that means option D यहाँ पर गलत है देख लेते हैं option D option D में दिया गया है कि India's largest inland salt water lake is located in Gujarat यह statement आपका गलत है that means question number 6 का correct answer हो जाएगा आपका option D next question number 7 में बलता है कि according to the election commission of India in order to recognize as a national party a political party must be treated a recognized political party in at least how many states किसे भी एक political party को national party बनने के लिए उस political party को कितने ऐसे state में यहाँ पर कितने ऐसे state में recognized political party होना चाहिए at least कम से कम कितने state में recognized political party वो political party होना चाहिए तब जाके उस political party को हम लोग national party कहेंगे तो friends at least कम से कम चार कम से कम four state में regional political party treated होना चाहिए तब जाके हम लोग उस political party को national party कहेंगे तो question number 7 का correct answer हो जाएगा आपका option B next question number 8 में बोल रहा है कि who amongst the following said freedom is my birthright and I shall have it यह जो statement टे इस statement को किसने द्याता friends freedom is my birthright and I shall have it इस statement को द्याता बाल गंगादर तिलक ने question number 8 का correct answer हो जाएगा आपका option B बाल गंगादर तिलक next question number 9 में बोल रहा है कि the second battle of panipat fought between akbar and himu was in the yard मतलब panipat का second battle जो हुआ था वो हुआ था between akbar and himu के बीच यह कम हुआ था तो यह हुआ था आपका 1556 में question number 9 का correct answer हो जाएगा आपका option C 1556 next question number 10 में बोल रहा है कि when did the election commission of India first enforce the none of the above that is not a in the voting option in the assembly election in India मतबब अभी हम लोग जब बूट देने के लिए जाते हैं तब हमारा EBM में एक option रहता है नोटा नोटा भी आप दबा सकते हैं अगर कोई भी कडिट आपको पसंद नहीं आए तो आप नोटा भी दबा सकते हैं तो यह जो नोटा option यह कभ इंडिया में इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया ने लगाया था पहली बार यह लगाया था फ्रेंड्स नवंबर तुटोजंत आटेन का assembly election में तो question number 10 का correct answer हो जाएगा आपका option भी नवंबर तुटोजंत आटेन next question number 11 में बोल रहे ते कि होयार is the headquarters of the international court of justice located international court of justice का headquarters कहा पर परता है the hog में question number 11 का correct answer हो जाएगा आपका option भी नवंबर तुटोजंत नवंबर 12 में बोल रहे ते कि which one of the following steps did the role act act incorporate role act act incorporate इन में से यहाँ पर कौन सा step लिया गया था role act act incorporate role act act के द्वारा कौन सा step लिया गया था तो यह step था आपका imprisonment without trial तो यहाँ पर question number 12 का correct answer हो जाएगा आपका option C imprisonment without trial next question number 13 में बोल रहे थी कि in which you are did the supreme court of India apparent its first amen jazz and whom did it apparent मतलब supreme court का पहला amen jazz को थे और इनका कब appointment जा गया था उनका नाम और साल बताना है तो यहाँ पर साल है आपका 1989 और common judge का नाम है फातिमा बीबी that means question number 13 का correct answer हो जाएगा आपका option C 1989 कमा फातिमा बीबी next question number 14 में बोल रहे थी कि the minimum age for acquiring putting right in India was reduced from 21 years to 18 years in the year मतलब आभी एक credit rate बूर दे सकता है 18, 18 साल के बाद बूर दे सकता है पर पहले यह साल 21 था 21 से गटा के यहाँ पर minimum 18 years का ब लाए गया था तो यह लाए गया था आपका 1988 में तो question number 14 का correct answer हो जाएगा आपका option B 1988 यहाँ पर friends actual year option में 1989 नहीं था actual year तो आपका 1989 यहाँ पर आप देखिएगा यह जो amendment है यह amendment constitutional amendment act 1988 1988 तो एक्जाम में क्या गया था एक्जाम में यहाँ पर amendment act 1988 देखे यहाँ पर option दिया गया था तो 1989 यहाँ पर correct answer हो था यहाँ पर साल याद रखेगा constitution amendment act 1988 यह भी याद रखेगा next question number 15 में बोल रहे है कि in which year did the British transfer the capital of India from Calcutta to Delhi British ने कब Calcutta इंडिया का capital Calcutta था पहले उसको दिल्ली कब shift क्या था तो यह shift क्या था 1911 में question number 15 का correct answer हो जाएगा आपका option है 1911 next question number 16 में बोल रहे है कि the chief of the Ahum military during the reign of Chuung-mung and the husband of Mula Gabbara was जब यहाँ पर Chuung-mung और Mula Gabbara का जब कारे का चल रहा था उस time में यहाँ पर the chief of Ahum military को थे तो उस time में chief of Ahum military थे आपका यहाँ पर आप देख सकते है फ्रशंग-mung बोल रहे हैं तो यहाँ पर question number 16 का correct answer हो जाएगा आपका option B फ्रशंग-mung बर्गोहाई next question number 17 में बोल रहे है थी कि in which year the title बाइसरोय वास गिबन टू गवार्नर जनायल अफ इंडिया गवार्नर जनायल अफ इंडिया को बाइसरोय टाइटल कप देया गया था तो फ्रेंड्स गवार्नर जनायल अफ इंडिया को बाइसरोय टाइटल दिया गया था 1858 में तो question number 17 का correct answer हो जाएगा आपका option B 1858 next question number 18 में बल रहे थे के borderland territorial council is a result of which of the following constitutional provisions borderland territorial council जो है ये आपका कौन सा schedule के जरिए इसको लाया गया था तो ये आपका 6th schedule के जरिए लाया गया था तो question number 18 का correct answer हो जाएगा आपका option C 6th schedule next question number 19 में बल रहे थे के parkyong airport is located in parkyong airport ये कहा पर पढ़ता है तो friends parkyong airport जो है ये पढ़ता है आपका सिक्किम state में question number 19 का correct answer हो जाएगा आपका option B सिक्किम next question number 20 में बल रहे थे कि the most common animal figure found at all the harapan site is the सभी harapan site में इन में से कौन सा common animal figure देखा जाता है तो वो animal figure है आपका यूनिहर्न बुल question number 20 का correct answer हो जाएगा आपका option A यूनिहर्न बुल next question number 21 में बल रहे थे कि how many rings are there on the olympics flag olympic flag में कितने rings होते है तो olympics flag में total five rings होते है question number 21 का correct answer हो जाएगा आपका option B five next question number 22 में बल रहे थे कि the capital city of Argentina is Argentina country का capital का नाम क्या है तो Argentina country का capital का नाम है Buenos Aires तो यहाँ पर question number 22 का correct answer हो जाएगा आपका option है Buenos Aires next question number 23 में बल रहे थे कि air asia has its headquarters in air asia का headquarters कहा पढ़ पढ़ता है friends air asia का headquarters पढ़ता है Kuala Lumpur that means यहाँ पर question number 23 का correct answer हो जाएगा आपका option B Kuala Lumpur next question number 24 में बल रहे थे कि which of the following is not an operating system for computers इन में से कौन सा आपका operating system नहीं है तो friends यहाँ पर Windows 11, Linux और Ubuntu यह तीनों आपका operating system नहीं है यह तीनों आपका operating system है पर Microsoft Office यह आपका application software है यह आपका operating system नहीं है that means यहाँ पर question number 24 का correct answer हो जाएगा आपका option C Microsoft Office next question number 25 में बल रहे थे कि which of the following is presently considered as the highest Himalayan pick of India इन में से किसको यहाँ पर presently highest Himalayan pick of India माना जाता है तो उस पीक का नाम है कंचन जंगा तो question number 25 का correct answer हो जाएगा आपका option है कंचन जंगा next question number 26 में बल रहे थे कि which mythical underground river is considered to have joined Ganga and Yamuna at threeveni संगम of progress formerly progress of Alabad उस mythical underground river का नाम क्या है तो उस mythical underground river का नाम है सरस्वती question number 26 का correct answer हो जाएगा आपका option C सरस्वती next question number 27 में बल रहे थे कि which of the following is measured in carrots इन में से किसको carrots में मापा जाता है तो गोल्ड को carrots में मापा जाता है तो question number 27 का correct answer हो जाएगा आपका option D gold next question number 28 में बल रहे थे कि which branch of study deals with the history of life on earth as based on fossils कौन सा ब्रांच डील करता है study of study of life on earth as based on fossils तो उसका नाम है paleontology paleontology तो यहाँ पर question number 28 का correct answer हो जाएगा आपका option है paleontology next question number 29 में बल रहे थे कि which instrument is used to measure atmospheric pressure atmospheric pressure को मापने के लिए इनमें से कौन सा instrument use होता है तो friends इनमें से barometer जो instrument है यह instrument atmospheric pressure मापने के लिए use होता है तो question number 29 का correct answer हो जाएगा आपका option B barometer next question number 30 में बल रहे थे कि in a game of coco how many members of chasing team enters the field and sit on their knees कोको गेम में कितने members chasing team का कितने members यहाँ पर field में enter करते हैं और knees के उपर वह बैठते हैं तो नंबर अफ प्लेयार्स आपका 99 इसे players होता है जो की कोको गेम में chasing team का member आपका field में enter करते हैं और knees के उपर बैठते हैं तो question number 30 का correct answer हो जाएगा आपका option c9 question number 31 में बल रहे थे कि which of the following is not a native to India इन में से कौन सा आपका प्राणी native to India नहीं है तो native to India नहीं है आपका chimpanzee question number 31 का correct answer हो जाएगा आपका option a chimpanzee next question number 32 में बल रहे थे कि which is officially the national tree of India national tree of India का नाम क्या है national tree of India का नाम है बनियन tree तो question number 32 का correct answer हो जाएगा आपका option b बनियन next question number 33 में बल रहे थे कि Agnes Gangsa Bajaxhui has been more popularly known as इन में से किन को इस नाम से जाना जाता है तो उनका नाम है Mother Teresa Mother Teresa को Agnes Gangsa Bajaxhui नाम से जाना जाता है तो यहाँ पर question number 33 का correct answer हो जाएगा आपका option c Mother Teresa नेक्स्ट कुछन निम्बर 34 में बल रहे थे कि who invented the codes for telegraph telegraph का codes किसने invent क्या था तो telegraph का codes invent क्या था आपका Samuel Morsi ने question number 34 का correct answer हो जाएगा आपका option b Samuel Morsi next question number 35 में बल रहे थे कि what is the full form of nefa as Arunachal Pradesh was known earlier nefa का full form क्या है nefa का full form होता है North East Frontier Agency that means यहाँ पर question number 35 का correct answer हो जाएगा आपका option d North East Frontier Agency next question number 36 में बल रहे थे कि which of the following festival is mainly celebrated in Kerala इनमें से कौन सा festival mainly Kerala में celebrate करता है तो friends इनमें से आपका on-arm festival काफी famous festival है Kerala Street का यह festival आपका Kerala में celebrate करता है तो question number 36 का correct answer हो जाएगा आपका option b on-arm next question number 37 में बल रहे थे कि the main lead role in which movie was played by Jubin Garg जुमिन Garg ने इनमें से कौन सा movie में male lead role आदा ख्याता तो movie का नाम है Mission China तो question number 37 का correct answer हो जाएगा आपका option a Mission China next question number 38 में बल रहे थे कि who wrote the book Malguli Days, Malguli Days का writer को है तो Malguli Days का writer है R.K. Narayan question number 38 का correct answer हो जाएगा आपका option C R.K. Narayan next question number 39 में बल रहे थे कि drones are, drones, drones जैसे कि जो blogger होते है वो use करते है drones को use करके वो video बनाते है तो वो क्या है? वो unmanned aerial vehicle से तो यहां पर question number 39 का correct answer हो जाएगा आपका option D Unmanned aerial vehicle next question number 40 में बल रहे थे कि in the following list who was a football player इस list में कौन से आपका football player है? Friends, इस list में आपका Gilbert Son Sangma यह आपका football player है तो question number 40 का correct answer हो जाएगा आपका option है Gilbert Son Sangma next question number 41 में बल रहे थे कि which of the following states does not share border with Assham में इनमें से कौन सा state आपका Assham state के साथ border share नहीं करता है So friends, इनमें से सिक्किम state Assham state के साथ border share नहीं करता है बाकि West Pringle, Nagaland में जुराग यह तीनों state Assham state के साथ border share करता है पर सिक्किम state नहीं करता है तो question number 41 का correct answer हो जाएगा आपका option C, Tamilpur Next question number 43 में बल रहे थे कि who presented the budget for 2021 to 2022 in Assham Assham का जो budget है इस session का इस budget session 2021-2022 यह किस ने present कहता तो यह क्याता Finance Minister Ajanta Niyogji ने Question number 43 का correct answer हो जाएगा आपका option B, Ajanta Niyog Next question number 44 में बल रहे थे कि which of the following river is on the south bank of river Brahmaputra इन में से कौन सा river आपका river Brahmaputra का south bank की तरफ है तो उस bank उस river का नाम है आपका दिखो तो question number 44 का correct answer हो जाएगा आपका option C, दिखो Next question number 45 में बल रहे थे कि which one amongst the following is the oldest production unit इन में से सबसे पुरना production unit कौन सा है तो friends इन में से आपका dig boy refinery यह सबसे पुरना production unit है तो question number 45 का correct answer हो जाएगा आपका option A, dig boy Next question number 46 में बल रहे थे कि which amongst the following is the UNESCO heritage site इन में से कौन सा आपका UNESCO heritage site में लिस्ट दे तो friends इन में से आपका minus national park यह आपका UNESCO heritage site में लिस्ट दे इन में से कौन सा district को touch नहीं करता है कजिरंगा नेशनल पार्क तो friends कजिरंगा नेशनल पार्क इन में से मरिगाव district को touch नहीं करता है तो question number 47 का correct answer हो जाएगा आपका option D मरिगाव next question number 48 में बल रहे थे कि whose resting place is at Saraguri Chapuri at Digumuk नियार शिफशगर इन में से किन का resting place Saraguri Chapuri at Digumuk में है और वो place आपका शिफशगर के पास है तो वो आपका person का नाम है आजान पीर तो question number 48 का correct answer हो जाएगा आपका option C आजान पीर next question number 49 में बल रहे थे कि who established the guru dwarah at Dubri Dubri में जो guru dwarah है उसको किसने established किया था तो Dubri में जो guru dwarah है उसको established किया था आपका guru Tag Bahadur जी ने question number 49 का correct answer हो जाएगा आपका option B guru Tag Bahadur next question number 50 में बल रहे थे कि who was the first female actress of SME cinema SME cinema का पहला female actress का नाम क्या है तो इनका नाम है आपका idu Handic question number 4 50 का correct answer हो जाएगा आपका option है idu Handic तो ये total 50 questions इस exam में पूछे गेते general knowledge में तो friends ये video कैसा लगा नीचे comment box में comment करके जरूर बताएगा video को लाइक करिएगा video को आपने सारे friends के साथ share करना मत बूलियेगा thank you friends for watching this video